जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग trident लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि जो चार नए अपडेट आए हैं इस अपडेट की वजह से इसके share प्राइस पर क्या असर पड़ेगा, क्या इस कंपनी का share प्राइस डाउन जाने वाला है और अगर डाउन जाने वाला है तो कहां तक डाउन जा सकता है। साथ में इस कंपनी के फंडामेंटल का एक शॉर्ट एनालिसिस करेंगे और यह पता लगाएंगे कि इस कंपनी के share को अभी खरीदना ठीक रहेगा या होल्ड करना ठीक रहेगा या बेच कर निकल जाना चाहिए, प्रॉफिट बुक करना चाहिए। आइए एक एक चीज़ पर विस्तार से बात करते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। देखिए trident लिमिटेड, हम लोग जानते हैं कि trident एक टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी है और काफ़ी प्रोग्रेस कर रही कंपनी है। इसका मार्केट कैप है बहत्तर हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़ रुपया। मार्केट कैप के लिहाज से जब आप देखेंगे तो भारत के तीन सौ टेक्सटाइल सेक्टर की जो कंपनी है उसमें इसका दूसरा स्थान है। और क्या पता जिस रफ्तार से यह कंपनी प्रोग्रेस कर रही है, आने वाले समय में मार्केट कैप के लिहाज से वो टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी है उसमें नंबर वन हो जाए और आगे हो भी सकता है, इसकी संभावना है। अब देखिए इसका share प्राइस है चौंसठ रुपये चालीस पैसा और इसमें भी लोअर सर्किट लगा है। लोअर सर्किट लगा है तो जाहिर सी बात है share प्राइस भी डाउन जाएगा और मार्केट भी डाउन जा रहा है। तो ऐसे में टारगेट को देखते हैं। देखिए अगर नेक्स्ट वीक में मार्केट जब खुलता है और share का प्राइस अप ट्रेंड में जाता है तो यह बहत्तर रुपये साठ पैसा तक जा सकता है, जो शॉर्ट टर्म इसका टारगेट है। लेकिन अगर मार्केट डाउन जाता है और share प्राइस नीचे की तरफ जाता है तब यह उनसठ रुपये अस्सी पैसा तक आ सकता है प्रॉफिट बुक करने। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके मन में कंफ्यूजन है कि इस कंपनी के share को बाई करें, सेल करें या होल्ड करें, क्या करना चाहिए। तो देखिए जहां तक होल्ड करने की बात है, अगर आपका लॉन्ग टर्म नज़रिया है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की सोच रखते हैं तो बेशक होल्ड कीजिए। लेकिन गिरते हुए मार्केट में अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो आप सेल कीजिए, सेल करके निकल जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो एकदम फ्रेश लोग हैं, जो नए नए हैं, इस कंपनी के share को बाई करना चाहते हैं, वो अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की सोच अपनाए हुए हैं तो आपके लिए हमेशा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में आपको बेनिफिट ही बेनिफिट होगा। अब समझते हैं इस कंपनी को लेकर जो चार प्रमुख नए अपडेट आए हैं उस अपडेट का इसके share प्राइस पर क्या असर पड़ेगा, आइए जानते हैं। देखिए एक है कि गवर्नमेंट ने इस पर दस परसेंट इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दिया है। देखिए मोदी सरकार का एक अजीब काम है कि हर एक चीज़, मतलब महंगाई इतना है फिर भी हर एक चीज़ और बढ़ा रहा है और बढ़ा रहा है और बढ़ा रहा है, कितना बढ़ाएगा भाई। दस परसेंट गवर्नमेंट ने इस पर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दिया है तो जाहिर सी बात है कि थोड़ा सा इसका share प्राइस में हलचल होगा इसकी वजह से। दूसरा है सेबी की तरफ से, सेबी ने इसको A S M one category से उठाकर ए एस एम फोर में डाल दिया है। अब देखिए ए एस एम लिस्ट में जब किसी भी कंपनी को जब डाला जाता है तो ऐसा नहीं कि कंपनी खराब होती है, इसका ये मतलब नहीं है, लेकिन ए एस एम वन से डायरेक्ट ए एस एम four में डाल देना ये चिंता का विषय है, इससे कहीं ना कहीं एक निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। अगला है कि एक फरवरी को आम बजट पेश होने वाला है। जब भी कोई बजट पेश होता है तो उसका share प्राइस पर कंपनियों के असर पड़ता है और मार्केट तो उतार चढ़ाव मार्केट में जारी है, इसकी वजह से share प्राइस उस पर हलचल देखा जा सकता है, दिख ही रहा है। अब जो दो दो प्रमुख क्वेश्चन है, एक तो कि इसका जो है ए एस एम लिस्ट से कंपनी बाहर कब निकलेगी, तो ये आपको जान लीजिए अठारह फरवरी, इसी जो अठारह फरवरी को आने वाला है साल में, उस दिन यह ए एस एम से बाहर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है trident थ्री डिजिट में इसका जो share प्राइस है, जैसे अभी चौंसठ रुपया है, सौ रुपया कब जाएगा या सौ रुपये के पार कब जाएगा? अब इसका कोई सटीक जवाब तो नहीं है, लेकिन एक अनुमान आपको बता देता हूँ। इस साल के अप्रैल लास्ट तक आप मान कर चलिए कि trident का जो share प्राइस है थ्री डिजिट तक पहुँच जाएगा, अगर अठारह फरवरी को ये A S M four list से बाहर आ जाता है तब। इसलिए कंपनी का फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है और फ्यूचर भी काफ़ी ब्राइटनेस है, तो आप इसको बाई कर सकते हैं। और अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की सोच रखते हैं तो कभी भी बाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब भी बाई करें आप अपनी रिसर्च, अपनी एनालिसिस जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, शुक्रिया।